तो अगर आप किसी शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग के बारे में सर्च कर रहे हो जिससे कि आपका स्किल डेवलपमेंट हो सके, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं rail Kaushal Vikas Yojana के बारे में, जो कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत चलाया जा रहा है। इसका जो इनॉग्रेशन है ये सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर 2021 को हमारे ऑनरेबल रेल मिनिस्टर श्री अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा किया गया था। जो rail Kaushal Vikas Yojana है इसका जो मोटो है ये है युवा को कुशल बनाना, देश को है आगे बढ़ाना। जो अनएम्प्लॉयड यूथ है इंडिया का, उसको कुछ स्किल डेवलपमेंट कराना, उसको कुछ टेक्निकल ट्रेनिंग प्रोवाइड कराना, जिससे कि वो अपना खुद का कोई स्टार्टअप स्टार्ट कर सके या फिर कहीं पे अगर, अ, स्किल उसके अंदर आ चुकी है तो वो जॉब के लिए भी अप्लाई कर सके। आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं हम लोग। So this is a skill development programme for the unemployed youth. जो बेरोजगार यूथ है भारत का, उसके अंदर कुछ टेक्निकल ट्रेनिंग इंपार्ट करने के लिए, और इसमें जो ट्रेड्स होते हैं वो विभिन्न प्रकार के ट्रेड्स होते हैं। अभी हम लोग ट्रेड्स के बारे में भी देखेंगे। आफ्टर देन देखिए, हाँ, to enhance their employability and entrepreneurship, यानी रोजगार को बढ़ावा देने के लिए इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट किया जा रहा है। और मजे की बात यह है कि आपको इसके लिए कोई भी, अ, ट्रेनिंग फी या फिर एप्लीकेशन फी नहीं देना है, completely free of cost training है। इसका जो एलिजिबिलिटी है that is 18 to 35 years of age, ठीक है, यानी अगर आप 18 से 35 साल के बीच में आते हैं तो आप लोग इस ट्रेनिंग को कर सकते हैं। आफ्टर देन अगर एजुकेशनल एलिजिबिलिटी की बात करें तो अगर 10th पास हैं आप तो आप बेशक इस प्रोग्राम में इनरोल हो सकते हैं। और हाँ, सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो 10th के मेरिट बेसिस पे इसमें सिलेक्शन होता है। ओके, कोई एंट्रेंस आपको यहाँ पे नहीं देना है। फिर चलते हैं हम लोग थोड़ा सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की तरफ। What is the registration process of the training? So candidates are advised to web, uh, to log in the website and select apply online. देखिए, uh, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन और अप्लाई के बीच का जो डिफरेंस है वो भी हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो आप लोग किसी भी टाइम कर सकते हैं, एनी टाइम कर सकते हैं। देखिए, जितनी भी यहाँ पे इसके अंतर्गत, अ, ट्रेनिंग्स कराई जाती हैं उसके लिए नोटिफिकेशन रिलीज होता है। नोटिफिकेशन रिलीज होने के बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं, अ, उस पर्टिकुलर ट्रेनिंग के लिए। लेकिन रजिस्ट्रेशन आप लोग पहले भी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन में क्या होता है कि आपको अपना personal detail, educational details, photo, signature वगैरह अपलोड करना होता है। वो आप लोग पहले से करके रख सकते हैं और जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आप लोग तुरंत अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई के लिए भी आपके पास अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं और उसमें भी अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स हैं, तो आप लोग अपना डिजायर्ड स्टेट चूज कर सकते हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। आफ्टर देन आपका जो भी इंस्टीट्यूट में मन करे उस इंस्टीट्यूट को आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं और अगर आपका सिलेक्शन होता है तो उसी इंस्टीट्यूट से आपको ट्रेनिंग दी जाएगी।
अ, फिर है can I apply for more than one trade. देखिए इसमें ट्रेड के बारे में थोड़ा आपको बता देता हूं मैं। जैसे ट्रेड क्या क्या होता है कि electrician, fitter, motor mechanic, AC mechanic, refrigerator mechanic, उसी प्रकार से कंप्यूटर में भी अलग-अलग तरीके के ट्रेनिंग्स हैं जो कि प्रोवाइड किए जाते हैं। तो क्या आप एक से अधिक ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, आप लोग एक साथ तीन ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, उसमें आपको प्रायोरिटी देनी होगी, number one, number two, number three करके। तो आपका जिस भी ट्रेड में सिलेक्शन होगा उस ट्रेड में आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। और एक चीज और है कि, अ, अगर आप लोग एक बार ट्रेनिंग कर लेते हैं तो दोबारा आपको इसमें चांस नहीं मिलता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो इसका मोटो है, देखिए आरकेवीवाई का जो मेन प्रिंसिपल है वो है कि 2023 तक अराउंड 50,000 कैंडिडेट्स को ट्रेन कर देना है, उनको एम्प्लॉयबिलिटी को उनके इंक्रीज कर देना है, ठीक है। सो, चलिए, अ, फिर आगे जानते हैं हम लोग। अरे सर जी क्या हो रहा है आज? हाँ देखिएगा, अ, फिर क्या है कि what are the age criteria. तो आपको एज क्राइटेरिया मैं पहले ही बता चुका हूं जो कि 18 ईयर से लेकर 35 ईयर्स तक है। आफ्टर देन देखिएगा, do we have to carry any document. तो यहां पे पूरे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है, tenth pass, marksheet, certificate, Aadhaar card, इसमें से आप जो भी वहां पे रिक्वायर्ड होगा वो आपको लेके जाना होता है। ड्यूरेशन की बात करें तो बिल्कुल शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग है, सिर्फ थ्री वीक्स की ट्रेनिंग है। और हाँ, इस थ्री वीक्स की ट्रेनिंग को आप लोग सक्सेसफुली कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद आपका एक छोटा सा एग्जाम लिया जाता है और उस एग्जाम के बाद अगर आप उस एग्जाम में क्वालिफाई करते हैं तो आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है। उस सर्टिफिकेट को आप लोग दिखा के अगर किसी प्राइवेट सेक्टर में जॉब सीख करते हैं तो आपको बहुत ही उससे बेनिफिट होगा। और एक चीज और है, इनके साइट पे सीधे सीधे क्लियरली मेंशन्ड है कि आप लोग इस सर्टिफिकेट के बेसिस पे रेलवेज में कोई भी एम्प्लॉयबिलिटी सीख नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप ये अठारह दिन की ट्रेनिंग ले लेते हैं तो आपको मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज कोई जॉब ऑफर करेगा, नहीं। ये आपके बेसिकली इसका जो मोटो है ये है कि आपके अंदर ऐसी स्किल्स डेवलप हो जाएं कि आप खुद से कोई बिजनेस अपना स्टार्ट कर सकें। आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट वहां पे होता है, लोगों से कैसे बात करना है, यानी कि ये पूरा एक ट्रेनिंग इसी प्रकार का है कि आप एक एंटरप्रेन्योर बन सको। आफ्टर देन देखिएगा, can I apply for more than one institute? No. जब भी आप अप्लाई करने जाएंगे तो वहां पे सिर्फ आपको एक ही इंस्टीट्यूट को सेलेक्ट करना होगा, एक से ज्यादा इंस्टीट्यूट आप सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं।
Does the trainee need to pay for the training? तो मैं पहले बता चुका हूं, completely free of cost training है, आपको एप्लीकेशन फी नहीं पे करना है, ट्रेनिंग फी नहीं पे करना है, यानी कंप्लीटली फ्री में आप ट्रेनिंग अटेंड, अटेंड करते हो, आपका अगर सिलेक्शन होता है तो। तो बहुत ही अच्छी ट्रेनिंग है, अगर आप लोग का इच्छा है करना चाहते हैं तो इसके लिए अप्लाई जरूर करें, कोई आपको फी तो पे करना नहीं है। ओके, सो आई होप कि this वीडियो was helpful to you all. So और हाँ, जो भी नोटिफिकेशन आता है अगर उसके बारे में आपको अपडेट चाहिए तो आप इस चैनल से जुड़े रहिए। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, और इसके बारे में कोई और डिटेल अगर आपको चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताएं, हम लोग उस पर आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care.